सार्थक ने स्वरा की ज़िंदगी में एक बार फिर दस्तक दे दी थी। उसे दरवाजे पर खड़ा देख सबके चेहरे पर खुशी की झलक थी, सिवाय स्वरा के। क्या स्वरा सार्थक को जेल के बाहर नहीं देखना चाहती थी? जब स्वरा के हाथ में इतना बेहिसाब पावर आ चुका था तो वो अपने हमसफर को बाहर क्यों नहीं निकालती है? क्या पावर मिलने के बाद स्वरा बदल गई थी? आप सबको क्या लगता है? बताइए और हमारे साथ आगे देखिए कि क्या होता है। सार्थक के मोहल्ले में कदम पड़ते ही हर तरफ़ हर जगह फुसफुस तो होने ही लग गई थी। सुनहरी का चमचा वही छोटा बालक बब्बन फिर से दौड़ा दौड़ा सुनहरी के पास जाता है।
अरे ओ चटकीली दीदी, जल्दी आओ, हमरे जीजा जी आ गए हैं।
मोए, कितनी बार कहा है, चटकीली नहीं सुनहरी नाम है हमरा। बोले तो गोल्डन गर्ल। और बाबू, क्या बोला तू? मेरा सार्थक आ गया है। ओ, मुझे पता भी ना चला। ज़रूर उस डंकिनी ने काले जादू से उसके बदन की खुशबू पर भी रोक लगा दी होगी। हम अभी आए बबनवा, तू तेरे जीजे को गेट पर ही रोक कर रख, भाग। ये सुनते ही सुनहरी नंगे पाँव की आंधी की तरह भागकर बाहर जाने लगती है, तभी उसकी नज़र आईने पर पड़ती है। अरे ना टिक्की लगी है ना लाली, नाम है मेरा सुनहरी, फिर भी क्यों लग रही है मकाली? हाय दैया, ऐसे में सार्थक देखेगा तो क्या ही सोचेगा। और सुनहरी अपनी ड्रेसिंग से मेकअप निकालकर चेहरे पर उसे एक किलो भर पोतने के बाद बाल संवारती है, फिर ऊँची हील की एड़ी डालकर लचक के साथ चाल संवारती है। लाली लगा होठ घुमाते हुए गुनगुनाती है।
सज्जन सज्जन तेरी दुल्हन तुझको पुकारे, आजा आजा आजा। आखिर मेरे बालों में गजरा भी तू सजा जा। <laughs> शर्म ही आ गई हमको। अरे ओ सज्जन वारे, कहाँ रह गया रे तू? अब तो देख ये महँगी लिपस्टिक भी खत्म हो गई मेरी।
फिर से पतिवा को चिकनी चुपड़ी बातों में फंसा पैसा लेना होगा रे। पर कुछ भी बोल, सुनहरी तेरे होठ लाल है, चाल कमाल है, काले बाल है। अब जाकर पूछी कि बाबू तेरा क्या हाल है।
मैं आई आई आई, तेरी और दौड़ी आई सज्जनवा।
और सुनहरी ऊँची हील में मटक कर जैसे ही दहलीज पार करने लगती है, उसकी हील की नोक चौखट में अटकती है और वो धम कर कर ज़मीन पर पड़ती है।
गिर गई गिर गई। <laughs> चमकीली की चमक तो फैल गई लगती है।
सुनहरी झट से उठती है। उसका सारा मेकअप फैलकर चेहरे पर इधर उधर हो चुका था। बाल बिखर गए थे और दांतों के बीच से खून निकल रहा था।
<laughs> कुछ ना हुआ, कुछ भी तो ना। तुम बालकों को तो बस खीखी करना आवे है, सब सेट लग रहा है है ना?
और बब्बन और बाकी लोग सुनहरी के जोकर लगने पर भी हाँ हाँ करके उसे चने के झाड़ पर चढ़ा देते हैं। उधर सार्थक को घर पाकर उसकी माँ कल्याणी और बुआ रमोला उसे खींचकर झट से अंदर ले आते हैं। कल्याणी उसके लिए पूजा की थाली सजाकर लाती है और तभी सुनहरी आकर चौखट पर जैसे ही खड़ी होती है, कल्याणी के हाथ से थाल गिर जाता है। आ, कौन है तू सूर्पनखा?
<laughs> अरे काकी तो हम हैं, हमको ना पहचानी तुम।
तो क्या बिजली के बोर्ड में हाथ डालकर आई है? ये चुड़ैल बनकर क्यों घूम रही है? और क्या खून पीकर आई है किसी का जो दांतों पर खून लगा है?